हेलो दोस्तों कैसे हैं आप स्वागत हैं आपका सक्सेज विद सुनिल सर की क्लास में और आज मैं आपके सामने UPPHC LTE Grade Teachers के आने वाले 30 प्रशन यानि कि जो समान अध्यन के 30 प्रशन है उसके उपर चर्चा करने वाला हूं और हम कोशिश करेंगे कि समान अध्यन टाधाई 30 प्रशनों में से कम से 28-29 प्रशन हमारे सही हो जाए वह इसके लिए आपको मेरे चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए मैं अपके सबसे पूरी कोशिश करूँगा कि आपके मैक्सिमम कुश्चंस सही हो जाए तो दोस्तों चाहे आप आर्साइट के स्टुएंट हो चाहे आप साइंस आट के स्टुएंट हो यह तीस प्रशन तो आपके लिए इंपॉर्टन हैं देखिए 120 प्रशन जो है वह आपके अपनी सब्जेक्ट के हैं जो कि बहुत जादा मात्पूर ह क्योंकि वह 120 प्रशन है और यह 30 प्रशन है लेकिन इस बात ध्यान रिखेगा कि यह जो 30 प्रशन है यही आपके स्कोरिंग सब्जेक्ट के हैं कारण कि आप जो हैं वह अपने सब्जेक्ट को बहुत अच्छी ते किसे पढ़ते हैं और सभी उसको तरफ बहुत जाद ध्या करिए मैं आप अपनी तरफ से आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे को लेकि आऊँगा और इन को आप जरूर पढ़िए और जहां तक मुझे लगता है कि 28 से लेकर 29 कोशिन तक हम इसमें कवर कर सकते हैं तो चलिए आज मैं आपके सामने समाना ध्यान का को सुभात करते ह तो इसका मुख्याले है जिनेवा में 1948 में इस संग्ठन को बनाए गया था दूसरा प्रसने आपका विश्यू बैंक की स्थापना हुई तो इसका उताहिए आपका सी नंबर 1944 देखे विश्यू बैंक और अंतरराष्टी मुद्रकोश इसके स्थापना 1944 में ही हुई थी ठीक अमेरिका के एक ब्रेटन वूट शहर पड़ता है वहां पर कुछ नेताओं ने एकत्रित होकर एकसा मेलन किया था और उस मेलन के दौरान 1944 में इसकी स्थापनावी थी देखे गोविंद वल्लब पंध सागर जला से इस्थित है तो इसका उत्तर है आपका उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में स्थोन बद्ध जिला पड़ता है और वहां पे एक पीपरी नाम अगिस्थान पड़ता है जहां पर सतर वर्ग मेल में यह कृतिम छील आपके इस्थित है कोईश्च नमबर चार देखे भारत में बिटिस समराज का संस्थापक कौन था इसका आपका पांसर है स्थी लॉर्ड राबर्ट क्लाइव देखिए नाइटीन फिप्टी सावर्ट में जो प्लासी का जो युद्ध हुआ था उसमें बंगाल के नवाब सराजुद दौला को पराजित किया था किसने इन्होंने राबर्ड लॉर्ड राबर्ड क्लाइव ने ठीक है और उनको पराजित करने के साथ ही साथ भारत में ब्रिटिस नमराज के इन्होंने नीव रखी थी चलिए नाक्स कोशन आते हैं कोशन नमबर आपका फाइफ है और इसमें दे रखा हुआ है 1857 के विद्रो के समय भारत का गवर्नर जनर्र कौन था तो इसका आंसर है आपका C D सौरी D है आपका लॉर्ड कैनिंग ठीक कोशन नमबर 76 में आईए लोग सभा के प्रतम अध्यच कौन थे तो इसका आंसर है आपका A मावलांकर कोशन नमबर 7 भारत के सर्वोष न्याले के कारवाहक मुख्य न्याइधिश को न्युक्त करता है आंसर है इसका B राष्टपती कोशन नमबर 8 भारत के किस राज्च का समुद्र तट सबसे अधिक लंबा है तो बिलकुल आप सही पहचान रहें इसका आंसर है आ लाइन देखते हैं राजसभा का अध्यक्ष कौन होता है तो इसका आंसर है आपका B उपराश्पती पदेन अध्यक्ष होता है कोशन नमबर 10 इंकलाब जिंदाबाद का नारा किस ने दिया था तो इसका आंसर है आपका C भगत सिंग कोशन नमबर 11 देखिए भोपाल गैस त्रस्दी की घटना हुई थी तो यह घटना कब हुई थी आपकी इसका आंसर है आपका B 3 दिसंबर 1984 को ठीक है काला गडबांद किस नदी पर बना हुआ है तो इसका आंसर है डी राम गंगा पर तेरा कोशन उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्विद्याले कौन सा है तो इन चौर आप्शन में से आपका है इलहाबाद इलहाबाद आपका सबसे पुराना विश्विद्याले है ठीक कोशन नमबर 14 भाशाई आधार पर भारत में सरपर्थम किस राष्ट का गठन हुआ था तो इसका आंसर है आपका D आंद्रप्रदेश कोशन नमबर 15 देखिए भारत में किस कितने राज तटरेखा से लगे हुए हैं तो इसका आंसर है आपका 9 यानिकि A नमबर नौ राज जहें कुल मिलाके जो कि तटरेखा से लगे हुए हैं शिक्षिन नमबर देखिए भारत के किस राज को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है जी हां बिल्कुल सही करनाटक को क्षिन नमबर 17 देखिए इंद्रा गांधी गोर्ड कप किस से सम्बंदित है इसका आज सारे A हॉकी से क्षिन नमबर 18 हरित क्रांती सम्बंदित है खादान उत्पादन से क्षिन नमबर 9 भारती समीधान का अनुछेद 370 त सम्बंदित है देखिए यह बहुत ज्यादा चर है मुझे पता है कि आपको आता होगा लिकर और कभी कभी आशान से भी disputes आनी चाहिए तो इसका उत्तर है आपका ए जम्मुकाष्वीर देखिए अपई कुल्चुर संबंदित है तो एपई कल्चुर जो है आपका वह मदुमक्राइड मादमधित है कि सोने का व्रेशा यानि की गोर्डन फाइबर मशूर है किस नमर कोशन है या आपका कि गोर्डन फाइबर किसले मशूर है तो इसका आंसर है ए जूट से समझ दिता है यह चीक है कोशन नमर ट्वंटी टू पूंड स्वराज का नारा किस ने दिया था इसका आंसर है कि जवाहरलाल नहरुजी ने इसका नारा दिया था आछके कोशन नमबर 22 में आते हैं हम लोग पूर्ध स्वराज का नारा किस ने दिया था यह तो देखे अभी आमने देखति लिया जवाला नह्युण निदिविए था सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है तो इसके लेखक हैं आपके इसका अंसर है बी दयानंद स्वस्ति जलिया वाला बाग हत्याकांड कब हुआ था इसका अंसर है आपका ए तेरा अप्रेल उन्निस सो उन्निस 25 नंबर कोश्टन्स पर आते हैं हम लोग आजाद हिंद पोच के संस्थापक थे देखिए दोनों कोश्टन मैंने 25 और 26 नंबर में रखती हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो आजाद हिंद पोच के संस्थापक थे आपके रास बिहारी बोस यानिकी बी नंबर और आजाद हिंद सागर के संस्थापक थे आपके राम क्रेश्न मिशन के संस्थापक कौन थे इसका आंसर है आपका C नंबर स्वामी विवेका नंत Q28 ओजून परत अवस्थित है इसका आपका आंसर है B नंबर है समताप मंडल में Q29 साजा ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी किसको दी थी तो इसका उत्तर है आपका दारा शिकोहा को Q30 आजाईए सागर माला योजना संबंदित है यह किसे संबंदित है यह संबंदित है आपकी बंदर गहा से यानिके आंसर नंबर ए दोस्तो आपको मेरा वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो आप इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीचेगा मेरे चैनल को समान अजन से संबंदित अभी धेर सारे वीडियो मेरे को आपके लिए त्यार करने है और मैं जरूर त्यार करूंगा और आप उसको बहुत ध्यान से पढ़ियो देखे समझ यह बहुत अच्छी आपको सफलता मिलेगी चलिए बैस आफ लक नेक्ट